Question number 9, a dealer bought a refrigerator for rupees 11,515. After allowing a discount of 16% on its mark price, he gained 20%. Find the mark price of the refrigerator. देखिए सबसे पहले आप क्या करें, ये देखें कि ये आपको कॉस्ट प्राइस दे रखा है, गेन आपको 20% चाहिए, तो सेलिंग प्राइस क्या होगी पहले हम ये निकालते हैं। तो देखिए आप इस तरीके से करना है इसको सॉल्यूशन, और कहना कि कॉस्ट प्राइस कितना है 11515, और आपको गेन कितना चाहिए, गेन चाहिए आपको 20%। तो सेलिंग प्राइस हम निकालते हैं। तो सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला क्या होता है, 100 plus gain percentage upon 100 into cost price. ठीक है, यही फॉर्मूला होता है। देखो इधर ये रहा हमारा फॉर्मूला कि 100 plus gain percentage upon 100 into CP, ये रहा, यही हमने लगाया। वैल्यू पुट करते हैं इसमें, तो 100 प्लस गेन परसेंटेज कितना चाहिए, 20 upon 100 into cost price. Cost price कितना दे रखा है, 11515। थोड़ा और सॉल्व कर लो तो 100 में 20 ऐड करा तो 120 अपॉन 100 हो गया, और मल्टीप्लाई 11515, 0 से 0 कैंसिल, आप इसकी मल्टीप्लाई इससे कर लो तो 11515 की मल्टीप्लाई 12 से करोगे तो क्या आएगा, ठीक है, और फिर से 1 से करोगे तो 51511, 0 8 1 8 3 1, और देखो एक ज़ीरो ये रहा, मतलब इसको मल्टीप्लाई करके कितना आया 138180, और डिवाइड में कितना चल रहा है 10, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो कुल मिलाकर सेलिंग प्राइस हमारा आ जाएगा 13818। ठीक है, ये हमारा सेलिंग प्राइस निकला। अब देखिए हमसे उसने क्वेश्चन में क्या पूछा था, उसने हमसे पूछा था कि मार्क प्राइस बताइए। देखिए जो सेलिंग प्राइस होता है ना वो कैसे निकलता है, वो होता है मार्क प्राइस में से अगर डिस्काउंट माइनस कर दें तो हमारा आता है सेलिंग प्राइस। ठीक है, तो मार्क प्राइस हमें पता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, कहेंगे let the mark price of the refrigerator उसको लेट कर लेते हैं एक्स रुपीज, ठीक है, उसको हमने एक्स लेट कर लिया, मतलब मार्क प्राइस हमारा कितना है एक्स माइनस डिस्काउंट कितना दे रखा है, तो डिस्काउंट देखो कितना है, डिस्काउंट है हमारा 16% ऑन इट्स मार्क प्राइस, मतलब जो भी मार्क प्राइस है उसका 16% डिस्काउंट है। तो डिस्काउंट कैसे निकलेगा, 16% ऑफ मार्क प्राइस, और मार्क प्राइस कितना है हमारा एक्स, लिखा है ना मार्क प्राइस refrigerator का एक्स है, और equals to selling price, selling price हम निकाल चुके हैं, कितना है 13818, 13818, ठीक है। अब थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, तो x माइनस 16% का मतलब 16 अपॉन 100 ऑफ एक्स, मतलब ये x equals to 13818, इसके नीचे 1 मान लो, 1 और 100 का एलसीएम लेकर इसको माइनस कर रहे हैं, तो नीचे एलसीएम आएगा 100, 1 को 100 बनाना है तो 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा उस 100 की एक्स से, तो कितना हो जाएगा 100x, फिर ये माइनस है और 100 को 100 बनाने के लिए 1 से मल्टीप्लाई, उस वन, 1 की 16x से, ठीक है, इक्वल्स टू 13818। हमको क्या करना है, इसको माइनस करना है, 100 में से 16 गए तो कितना बचा 84x upon 100 equals to 13818। अब हम x चाहते हैं तो 13818 ऐसे है, ये चीज इक्वल के इधर जाएगी तो पलट जाएगी फ्रैक्शन, मतलब 100 तो न्यूमरेटर में आ जाएगा और 84 डिवाइड में, तब हमें x का वैल्यू मिलेगा। थोड़ा इसको मल्टीप्लाई भी कर लो, तो 1381800 100 से मल्टीप्लाई करने में और डिवाइड में 84, ठीक है। कुल मिलाकर अगर मैं इसको इससे डिवाइड कर दूं तो मेरा आंसर आ जाएगा। मैं इधर डिवाइड करता हूं तो 84 से डिवाइड करना है हमें किसको, 1381800 को। तो 84 का टेबल ऐसे पढ़ो कि 138 से ज़्यादा ना हो तो 1 टाइम्स पढ़ना पड़ेगा। तो 84 माइनस करोगे तो 8 में से 4 गया तो 4 बचा, और 13 में से 8 गया तो 5 बचा, 1 कैरी आया। अब देखो लगभग ये 80 के करीब है और ये 540 के, तो 6 टाइम्स जा रहा है टेबल। तो 6 टाइम्स मैंने किया तो 6 4 ज़ा 24 की 4, कैरी 2, 6 8 ज़ा 48 और 2 50। तो 11 में से 4 गया तो क्या बचा 7 और 3, 8 ऊपर से कैरी आ गया। अब देखो टेबल पढ़ो कितने टाइम्स जा रहा है, लगभग 4 टाइम्स है ना, 4 टाइम्स। तो 4 4 ज़ा 16 की 6 कैरी 1 और 4 8 ज़ा थर्टी टू और वन थर्टी थ्री माइनस करो, एट में से सिक्स गया टू बचा, सेवन में से थ्री गया तो फोर बचा, ठीक है, और ऊपर से ज़ीरो आ जाएगा। तो टेबल पढ़ोगे तो ये फाइव टाइम्स होता है, कितना, फोर ट्वेंटी, ठीक है, माइनस करोगे कुछ भी नहीं बचेगा, ऊपर से ये ज़ीरो आएगा, क्योंकि ऊपर से नीचे आया तो डिवाइड ब्रेक हो गया तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा। तो आप इसको इससे कट कर रहे हैं तो कितने टाइम्स जा रहा है आपका, जा रहा है one six four five zero. तो यही हमारी क्या है, मार्क प्राइस। क्यों? क्योंकि एक्स को, एक्स किसको लिया था हमने, मार्क प्राइस को। तो I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।